फादर का अपने बेटे के गर्ल्ट्रेंड के साथ अफेर हो जाता है अब आगे क्या होगा आज के हमारी मुवी डैमेज जो 1992 की एक हॉलिवड मुवी है इसमें हम देखेंगे अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा इसे चैनल को बहुत सपोर्ट मिलता है और बीना किसी दरी के explanation स्टार्ट करते हैं मुवी स्टार्ट होती है और हमारा main character स्टीफन हमें दिखाये जाता है एक political office में काम करता है स्टीफन को प्राइम मिनिस्टर ने बुलाया वो उसे अब promotion मिलने वाला है उनके साथ जब उसक उसके वो बहुत praise करते हैं वो अपने काम में बहुत अच्छा था स्टीफन के घर पर उसकी wife और बेटी है उसका बेटा बड़ा हो चुका है और वो भी political office में काम करता है इसके बाद हमें स्टीफन के office में party दिखायी जाती है इस party में स्टीफन के बास एना आई उसकी बेट girlfriend वो अपने आपको इंट्रिटूस कराती है स्टीफन को एना पसन आई थे और इन दोनों में awkward silences थे अब थोड़ा टाइम गुजर चुका है स्टीफन का बेटा मार्टीन या अपनी girlfriend एना को लेकर lunch के लिए यहाँ पर भी एना और स्टीफन ने दोनों awkward थे स्टीफन की wife इ गया और डारेक्ली एना के साथ intimate हो जाता है फर्स सीन में जब यह मिले थे उसके बाद इनकी relationship develop हुई है एक दिन स्टीफन के पास उसका बेटा आया और वो बहुत ही खुश था गयता है मुझे political editor की job मिली है स्टीफन इससे surprised हो गया क्योंकि बहुत बड़ा promotion है वो अपने बेटे के लिए बहुत ही खुश था अब इसी promotion की खुशी में सब family dinner करते हैं मार्टिन के grandpa उसके लिए खुश थे उसने इतनी progress की थी उन्हें एना भी पसन आई एना को उसके family के बारे में पूछा जाता है एती है मेरे father एक diplomat थे उसकी mother एक French है उसकी चार शादिया हो चु में हुए है तीन साल पहले एना का breakup हुआ उसके बाद तो लंडन में ही रहती है इंग्रिद एना से बहुत सारे question बुशती है जैसे क्या अपनी मदर से तुम मिलती हो या तुम्हारा कोई brother है एक्च्वल में एना को एक brother था पर उसने suicide कर ली इंग्रिद ने पूछा ऐसा क् एना कहती है कि किसी से प्यार करता था एक conversation बहुत ही आजीब होगे तो जल्दी से मार्टिन एना को यहा से ले कर जाता है मार्टिन को कुछ काम था तो अपने office चला गया रात में स्टीफन एना के पास आता है तो कहता है हमें कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा तिनर करते कि दोनों एक दूसरे के साथ intimate हो जाते हैं intimate होने के बाद एना अपने प्रदर के बारे में और भी बाते कर रही थे वो खहती है मेरी family को बहुत बार move होना पड़ा मैं और मेरा प्रदर हम दोनों है एक दूसरे का सहारा थे मेरा प्रदर मेरे लिए possession हो गया वो मुझे ले पाना चाता था एना की ब्रदर ने प्यार की वज़े से suicide की पर यह प्यार वो एना से ही करता था एना ने कहा लाइफ में सबसे बुरी चीज जो हो सकती है वो अल्लेडी मेरे साथ हो चुकी है मेरे ब्रदर की जाने के बाद मैं बहुत ही टूट गई थी मेरे पास दो option एक तुम्हें वैसे ही रहती यह आपने आपको खड़ा करती है डामेज्ड लोग यह बहुत ही डेंजरस होते है क्योंकि उन्हें फिर से उठना आता है एना स्टीफन से कहती है जो भी चल रहा है वो बहुत ही अच्छा है प्लीज इसे चेंज मत करना स्टीफन के एक conference थी तो चाहता था कि उसके साथ एना आए पर एना उसे मना अगर देती है जब बात में स्टीफन की अपनी वाइब से बात हुए तो इसे पता चला कि मार्टिन और एना यह दोनों Paris गए हुए है स्टीफन इसके बाद अपने conference में तो गया पर उसका मन लग नहीं रहा था वो फ कुछ भी जीज़ देखनी सकता एना कहती कि मुझे वापस जाना पड़ेगा मार्टिन अभी भी सो रहा है वो चली गई पस स्टीफन एना का होटेल में रूम लेता है उसने अपनी होटेल की खिड़की से देखा तो एना और मार्टिन यह दोनों intimate हो रहे थे स्टीफन को ब पिस गया तो फिर से एना को कॉल करता है आज उससे सिर्फ intimate होने के लिए नहीं मिलना चाहता था यह दोनों मिलकर एक पार्क में आए एना कोई idea अच्छा नहीं लगता वो स्टीफन के साथ सिर्फ बेड़ की relationship ही रखना चाहती है इसके आलावा वो कोई भी intimacy नहीं चाहती ह स्टीफन कहता है मैं मेरी wife को छोड़ दूँगा यही सब के लिए ठीक होगा एना कहती है तुम्हारे बेटी का क्या स्टीफन नहीं कहा कि वो भी ठीक हो जाएगा कोई भी problem नहीं होगा एना कहती है कि वो हमेशा के लिए तुम्हें hate करेगा तुम अपनी family lost कर दोगे और कि वजे से ताकि मेरे साथ रह सको मेरे साथ breakfast कर सको यह सब already तुम्हें तुम्हारी wife के साथ मिल रहा है जो चीज तुम पाने की कोशिश कर रहे हो यह already तुम्हारे पास है एना चाहती थी कि सब कुछ जो चल रहा है वैसा ही चलना चाहिए एक दिन स्टीफन का बहुत important interview था उ उसे congratulate करती है वो इसके पास आई कहा हम first time मिले थे तो तुम एक doctor थे चोटी चोटी चीजों में भी तुम बहुत ही perfect थे यही चीजों से बहुत पसंद आई थे हम इन दोनों husband wife की relationship आजकल struggle करते हुए देख सकते है वो सिर्फ एक साथ रहते है स्टीफन को एना के साथ जो passion म friend है वो बिना बताय आया हुआ था इसी वज़े से दोनों surprise थे स्टीफन पीटर से पुझता है तुम उसे कब से जानते हो पीटर कहता है मैं उसे बहुत अच्छे से जानता हूँ वो आजकल मार्टिन के साथ बहुत ही खुश है यह वो deserve करती है यहाँ पर indicate होता है कि पीटर को स्टीफन और एना के बारे में पता चल चुका था स्टीफन अभी तो यहाँ से चला गया था पर पीटर की जाने के बाद वो फिर से वापस आता है एना से पुझता है यह सब क्या था एना कहती है कि पीटर मेरा first boyfriend था एक दिन में उसके साथ date पर गई थी जब मुझे घर drop करने के लिए तो हम कार में किस करने लग गए यह सम मेरे ब्रदर ने देख लिया था वो बहुत जेलस हो गया वो मुझे सिर्व उसके लिए चाहता था उसने मुझे पूछा क्या तुम अब सब के साथ date पर जाओगी क्या इस वर्ल्ड को हमारे बीच में आने दोगी एना इस सारी बात को इग्नोर कर दिया उसका ब्रदर दो तीन घंटे तक उसके दोर के बाहर था एना ने उसे कोई भी रिस्पॉंस नहीं दिया जब उसके ब्रदर की आवाज कम हुई तब उसने सुसाइड कर ली थे इस बात से एना बहुत ही शौक में थी इस गर में एना और जान दे थे तो उसी के पास गए एना गम में थी तो पीटर ने उसे सहरा दिया एना ने कहा पीटर ने मुझे बहुत सपोर्ट किया था अपने गम में एना फर्स टाइम पीटर के साथ ही इंटिमेट हुई थे स्टीफन को एना के लिए बहुत ही पुरा लगा इंग्रित का बड़े था तो अपने फादर के पास हो जा रही थे अपनी पूरी फैमिली के साथ ये बड़े उस पेंट करना चाती थे मार्टिन सेलिबरेट करने के लिए एना को भी लेकर आ रहा है इंग्रित को पसंद नहीं आता एना उसे ज़रा अजीब लगती है ये सब ग्रैंपा क किस तरह से बच्पन में ये सब यहाँ आया करते थे इसके बारे में बाते हो रही थे मार्टिन कहता है बच्पन में सब कुछ बहुत ही परफेक्ट था पर फिर भी उसे खाली खाली लगता था उसकी फैमिली हमेशा उसे एमटी लगी है उसमें कभी भी कोई भी जगड़े नहीं हुए जिस तरह से हर फैमिली में पैशन होता है यह कभी भी भी नहीं था इस बात के लिए वो अपने फादर को दोशी मानता है स्टीफन ने कभी भी अपने फैमिली के उपर जाता ध्यान नहीं दिया इसके बाद नेक्स डे मार्टिन और एना साथ थे इन्हें देखकर स्टीफन जेलस हो गया मार्टिन अनौस करता है कि वो एना से शादी करने वाला है सिर्फ उसके ग्रैंड फादर ही उसके लिए खुश थे इंगरीत को भी एना पसंद नहीं और स्टीफन का कुछ अलग प्रॉल्म है स्टीफन जब मार्टिन के साथ अकिला था तो उसे बुच्छता है कि आना ने तुमें डारेक्ली हा कह दिया वो कहता है कि हा मार्टिन ने अपने फादर को जो भी बुरा कहा इसके लिए उससे अपॉलोजाइस करता है इसके बाद वो कहता है आना में कुछ अजीब साई सैडनेस है वो जब उसके साथ होता है तो एक क्यूर हो जाता है स्टीफन ने कहा ये तो नर्स की तरह लगता है मार्टिन समझाता है कि आना जब मेरे साथ होती है तो उसके एक अलग ही साइड है रात में सब के सो जाने के बाद आना और स्टीफन हे फिर से एक दुसरे से मिले अंदर जाकर इंटिमेट हो गए आना के रूम से जब स्टीफन बाहर आया तो उसकी डॉटर ने देख लिया था अल्ली दिना कर वो अपनी डॉटर को समझाता है कहता है तुम्हारी मदर और मुझे हम दोनों को अना अच्छी नहीं लगती मार्टिन से शादी से पहले हमें उसे बात करनी थी इसी वज़े से मैं गया था डॉटर भी ये सब बात समझ जाती है फिर भी डर है ये शायद उसे कुछ ना कुछ तो पता है अब नेकसिन में एना की मदर मार्टिन की फैमिली से मिलने के लिए आई हुई है एना की मदर सप्राइस थी कि मार्टिन एक बहुत ही अच्छा लड़का है वो कहती है कि एना की यूज्वल चोईस से तुम बहुत ही डिफरेंट हो वो हमेशा बहुत ही घटिया लड़कों को डेट करती है यही बाते करते करते थोड़ी दर में एना की मदर ने एना के ब्रदर के बारे में बाते निकाली वो कहती है एना का ब्रदर और मार्टिन यह दोनों बहुत ही सेम दीखते है ये बात सब के लिए बहुत ही आजीब थी एना अपने मदर पर चीड़ गई क्योंकि उसे सबजेक नहीं निकालना चाहिए था एना की मदर को बहुत ही बुरा लगा कि लंज उसकी वज़े से बरबात हो गया स्टीफन एना की मदर को उसके होटल तक छोड़ने के लिए आया मदर कहती है एना आज कल बहुत ही खुश है इसी वज़े से ये सब बरबात हो जाए ये सही नहीं होगा स्टीफन कहता है कि आप किस बारे में बात कर रही हो एना की मदर ने कहा मुझे तुमारे बारे में सब कुछ पता है लंच पर तुम एक दूसरे को देख भी नहीं पा रहे थे मदर कहती कि जो भी चल रहा है इसे अभी क्या भी बन करतो वरना इसके कंसिक्वेंसेस बहुत ही बुरे होंगे स्टीफन ने फिर एना को कॉल किया कहा हमारे बीच में जो भी चल रहा है यह हम अब खतम कर डालेंगे यहीं मार्टिन और तुमारे लिए दोनों के लिए सही है इसके बाद स्टीफन मार्टिन से मिलने के लिए आया मार्टिन की डेश पर उसकी एना की और स्टीफन की फोटो थी इसे स्टीफन देख रहा था मार्टिन गहता है अगर आप चाहो तो इस फोटो को रख सकते हो स्टीफन ने आज कन्वेस किया कहा तुम्हें जो भी लगता है यह सब कुछ सही है हमारे फैमिली पर मैंने जादा फोकस नहीं किया था मुझे लगता था कि लाइफ मैं सब चीज़े में कंट्रोल कर सकता हो पर यह सही नहीं था तुम स्मार्ट हो तुम्हें इसके बारे में अल्डेडी पता है वो अपने बेटे पर बहुत ही प्राओड है स्टीफन राद में बहुत ही देर तक काम करता है वो डिस्टब था तो उसे घर भी नहीं जाना था आज पार्टी थी तो इंग्रीट ने उसे कॉल किया वो उसे मना कर देता है कहता है कि मुझे बहुत सारे काम है और मेरे कलीब भी मेरे साथ काम करे है हम देखते हैं इंगरीद के पास स्टीफन की फ्रेंड थे उसे पता चल गया स्टीफन उसे जुट कह रहा है स्टीफन आजकल बहुत दिस्टव था और अभी अभी इंगरीद को पता चला उसे प्रोमोशन मिला है फिर भी हो सैड था तो उसके पास आई उसने पुचा कि क्या हुआ है स्टीफन कहता है इशायद में प्रोमोशन नहीं चाहता उसके साथ जो भी चल रहा है उसे एक्स्प्लेन नहीं कर सकता इस बात से इंगरीद भी अपसेट हो गई एक दिन एना ने स्टीफन के ऑफिस में गिवड भेजा उसमें उसके नए घर की की थी एना और स्टीफन की बीच में जो भी चल रहा है यावेशा सही से चलता रहे इसी वज़े से एना ने एक सेपरेट घर लिया था स्टीफन इक घर जाकर देखकर आया एक दिन फिर से मार्टिन एना को लेकर घर आया था जब Anna और Stephen अके रहे थे तो Anna कहती है अगर मुझे तुमसे दूर होना होता तो ये मार्टिन से शाधी नहीं करती है वो Stephen के ही पास रहना जाती है इसी वज़े से वो मार्टिन से शाधी करने वाली है इन्होंने डिसाइड किया और फिर से एक दिन वो एना की घर पर मिले यह जब दोनों इंटिमेट हो रहे थे तब ही एना को ढूंते हुए मार्टिन वहाँ पोच गया उसने डोर खोल कर इन्हें इंटिमेट होता देख लिया मार्टिन बहुत बड़े शौक में था उसका ध्यान निरा उपर से और नीची गिर गया उसकी इंस्टनली डेथ हो जाती है स्टीफन वैसे ही भागते उसे गले लगा लेता है वो बहुत रोया अब एक्चुल में यहां हुआ क्या यह पुलीस की वज़े से सब को पता चल गया रात में स्टीफन घर पर आता है उसकी वाइफ ने अपने आपको हर्ट कर लिया था वो बुच्छता है कि तुमने ऐसा क्यों किया वो गहती है कि दर्थ बहुत ही जादा है इस में इनको हैंडल नहीं कर सकते इंग्रित ने का मार्टिन को एना के फ्लैट के बारे में पता नहीं था पर होमोनन ने घर पर कॉल किया मार्टिन के लिए सप्राइस था तो यही फ्लैट देखने के लिए वो गया स्टीफन और एना के आने का टाइम और मार्टिन के बहाँ जाने का टाइम यह सेम हो गया इंगरित ने कहा एक coincidence था अगर उसे पता नहीं चलता तो यह हमेशा चलता रहता तुमने अपने आपको मार क्यों नहीं डाला तुम इतने बुरे भी नहीं हो सकते है वो रोने लग गए तो स्टीफन उसे गोलिया देता है वो गहती है मुझे ही मेरा बेटा वापस चाहिए अ वाज उसे अपनी जौब से रीज़ाइन करना पड़ा औव फिर से अना से मिलने के लिए आया हूआ था वहावार एना की मदर थी वो कहती है कि आना यहां से चली जा चुकी है एना की मदर कहती है हो पीटर से मिलने के लिए उसके पास कईciones ने फीगर आउड किया कि आना अ गुमता रहा उसने रियलाइस किया कि हम humans कैसे बने हैं हमारे पीछे परपस क्या है इस सब के बारे में नहीं जानता जब आदमी प्यार करता है तो चीज चीज को जान नहीं सकता उसके थोड़े से करीब आ जाता है प्यार के अलवा इस वर्ल्ड में कोई भी चीज मैटर नही प्यार करता था तो इसी वज़े से उसने सब कुछ किया उसकी ब्यूटिफुल सी फैमिली थी कुछ बल के लिए उसने सब कुछ बरबात कर दिया और फाइनली वह अकिला था इसके सब कंसिक्वेंसेज अब उससे आगे की आने वाली लाइफ में भूगतने बढ़ेंगे प्यार तो हम सब को करना चाहिए उसके लिए मेट हमें पता होनी चाहिए आज का वीडियो हम यही कतम करते अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज ला करते हैं